श्री गनेशाय नमह, अत श्री पद्म पुरानान तर्गत, माग मास महात्मिय 24 वा अध्याय, लो मश्ची कहने लगे कि वह राजा पहले तो तामिश्र नामी नरक में गया, फिर अनतामिश्र नरक में जहां पर अती दुखों को प्राप्थ हुआ, फिर महारोरव, फिर मूर्चा को प्राप्थ हो गया, मूर्चा से चेतना आने पर तापन और संप्रतापन नाम के नरक में गया, अनेक दुखों को भोगता हुआ, वह प्रतापनाम के नरक में गया, तब काकोल, कुलपल, पूर्व, मृतिका, लोहशनकु, मृजीप आधी नरकों में होता हुआ असी पत्रवन में पहुचाया गया फिर लो धारक आदी नरकों में गिराया गया भगवान विश्णू के साथ ग्वेश करने के कारण वह 21 युग तक भयान कर नरकों की यातना भोगता हुआ नरक से निकल कर हिमालय परवत पर बड़ा भारी पिशाच हुआ उस वन में वह रिक्ष के नीचे वल दुखी होकर हाय में मरा हाय में मरा ऐसे शब्ध जोर जोर से पुकारने लगा और कहने लगा भूख से दुखी मेरे इस चन्म का कबंध होगा इस पाप रुपी समुद्र में दूपते हुए मुझको कौन सहारा देगा लो मर्श्ची कहने लगे कि इस प्रकार वेद पाठ करते हुए देवद्यूती ने उसके दुख भरे वचनों को सुना और वहाँ पर एक पिशाच को देखा जिसकी लाल दरावनी आखे दुर्बल शरीर काले काले उपर खड़े बाल विक्राल चहरा काला शरीर लंबी सी जीप बाहर निकली हुई लंबे ह लंबी जागे लंबे लंबे पर सूखा चहरा आखों में पड़े गढ़ने वाले पिशाच को देखकर देवद्यूती ने उससे पूछा कि तुम कौन हो और ऐसी करुना से क्यों रोते हो तुम्हारी ये अरदशा कैसे हुई और तुम्हारा मैं क्या उपकार करूं मेरे चन सुनकर प्रेत रोना बंद करके विनीत भाव से कहने लगा कि ही द्वेज। किसी बड़े कुन्य में मुझको आपके दर्शन हुए हैं। बिना कुन्य की साध्वों की संगती नहीं होती और फिर उसने पहले जन्म का वृतांत कहा कि भगवान विश्नु के द्वेश के क जिसको मुक्ती के लिए पूजते हैं, जो आदी, मध्यवरंत में विश्व का विधाता और सनातन है, जिसका आदी, मध्य और अंत नहीं है, उस भगवान की साथ मैंने द्वेश किया। जो कुछ पोन्य किये मैंने पहले जन्म में किये थे, वो सब विश्नु की द्वेश पिशाच योनी में पढ़ा हूँ, इस समय मैं किसी अच्छे कर्म के योग से आपके आश्रम में आया हूँ, जहां पर आपके सूरिय रूपी दर्शन ने मेरे दुख समान अंधकार को दूर कर दिया है, अब आप कोई ऐसा उपाय बताए जिससे मेरी यह पिशाच योनी द हो क्योंकि सज्जन पुरोश उपकार करने में देर नहीं करते हैं, देवध्यूति कहने लगे कि यह माया देवता, मनुश्य, असुर सबकी स्मृती को मोहित कर देती हैं जिससे धर्म का नाश करने वाला द्वेश उपन हो जाता है, जगत के उपन करने, रक्षा करने और न करना ही उत्तम है अन्यथा कुमार्ग में चलने वाले मनुश्य नरक की गामी होते हैं, इसी कारल वेध विरुद्ध कर्मों को त्यादना चाहिए, अपनी बुद्धी से बचे हुए धर्म के मार्ग पर चलने से मनुश्य पर लोग के पत का भी नाश करते हैं, वह वेध, द जिन्दा नहीं करनी चाहिए और वेध में न कही गई ख्रिया को भी नहीं करना चाहिए, लोमश्ची कहने लगे कि, ऐसा कहने पर मुनी ने पिशाच को सुमार्ग बतलाया कि माग मास में तुम प्रयाग में जाकर स्नान करो उससे तुम्हारी वह पिशाच योनी समाप्थ ह हो जाएगी, माग मास में प्रयाग में स्नान करने से मनुष्य पहले जन्म के सब पापो से मुक्त हो जाता है वहाँ पर स्नान करने से मुक्ति प्राप्त होती है, इससे बढ़कर और कोई प्रायश्चित नहीं, संसार में यह मूक्ष और स्वर्ग का खुला हुँ अद्वा दूर करने वाला शरद का चंद्रमा चमकता है उसी तरह संगम के स्नान से मनुष्य पवित्र हो जाता है। मैं तुम से गंगा यमुना की संगम का वर्नन नहीं कर सकता जिसके जलकी एक बून की स्पर्ष से केरल देश का ब्राहमन मुक्त हो गया। रिशी के ऐसे वचन सुन प्रेट के मन में शांती उत्पन हो गई मानों सब दुखों से छूट गया हो। प्रसन्नता से उसने विनैपूर्वक रिशी से पूछा। रिशी से क्या पूछा इसका वर्नन अगले अध्याय में किया जाएगा। इती श्री माग मास माहत्ने 24 वा अध्याय समाप। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। हरे क्रिश्न हरे क्रिश्न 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 हरे हरे।